जी नाइन एक ऐसा केला जिसकी खेती बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने पर की जाती है और ये हाइब्रिड टिश्यू कल्चर केला होता है और इसे कैसे लगाया जाता है ए टू जेड विधि बताएँगे, जो कि इसका एक मतलब केला छः फीट हाइट का होता है और इसका प्लांट भी छः फीट हाइट में होता है। ऐसे जी नाइन लगाना बहुत आसान है और ये केला इजराइल से मंगवाया गया था। ये इस मूसा वंश का होता है, वो केला का प्रजाति जो पाया जाता है वो दुनिया में सभी मूसा वंश का होता है। सबसे पुराना, सबसे खाया जाने वाला फल है, जो पूरे भारत या कहीं कोई भी राज्य, कोई भी देश में ये पाया जाता है। खेती किसान सबसे अधिक करते हैं इस किस्म का जी नाइन का। उन्नीस सौ पंचानवे में उच्च उपज देने वाले कैवेंडिश किस्म का व्यवसायिक उत्पादन इजराइल से भारत लाया गया था। केला के भूमि का लगभग सत्रह percent G nine tissue culture के साथ लगाया जाता है। और ये एक बात आप जान के ध्यान से सुन ले, क्योंकि जी नाइन में जो होता है तीन प्लांट ही छोड़ा जाता है, तीन प्लांट से फिर ले लिया जाता है तो तीन प्लांट नीचे रहता है। ऐसे ही करके तीन ही प्लांट से केला लिया जाता है, फिर तीन प्लांट से लिया जाता है, ऐसे ही चक्र चलते रहता है। और तीन सालों तक आराम से लिया जाता है। ऐसे तो दस बीस साल क्या पचासों साल तक चलेगा, लेकिन उसी में से पौधा उखाड़ा जाता है, फिर लगा दिया जाता है, ऐसे ही करके बनाया जाता है। उच्च निर्यात मूल्य और आर्थिक उत्पादित लाभ बहुत होता है। हरा फल भी होता है, जिसके कारण बेचने में बहुत अच्छा होता है। और इसका फल का अन्य किस्म के गोलाई से अलग बनाती है और ये अपरिपक्व अवस्था में हरा रंग का, परिपक्व अवस्था में पीलापन हो जाता है। केले का लंबाई नौ से दस इंच हो जाता है, जो कि बहुत अच्छा होता है। ग्रैंड नैन बनाना किस्म यह फल स्वादिष्ट होता है। फलों का गुणवत्ता देसी किस्म की तुलना अधिक होती है। जी नाइन का आप एक देखते हैं जो सभी दिन ये पाया जाता है। आप जितना बार भी देखिएगा उतना बार ये मिलेगा ही। हरा छाल के रूप में भी उपयोग आता है। अधिक उपज वाला केला है। औसतन पैंतालीस किलोग्राम प्रति पौधा उत्पादन देता है। एक पौधा में पैंतालीस किलोग्राम का फल होता है, जो कि बहुत ज़्यादा वजन हो जाता है। और इसको आप एक बांस के सहारे लटकाना होगा। और औसतन वजन नब्बे से तीन सौ ग्राम एक केले का वजन हो जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। और जी नाइन में यही पाया जाता है, जो दो सौ दस से दो सौ चालीस इसका एक प्लांट में छीमी रहता है, जो केला का मतलब फल हुआ। और दस से चौदह हत्था का होता है, जो बारह दर्जन का एक हत्था होता है। ऐसे तो उत्तक संवर्धित मौसम पर निर्भर नहीं करता है, इसलिए पूरे साल इसे लगाया जाता है। ऐसे तो इसे आप इसी महीने लगा सकते हैं, अगस्त सितंबर तो इसके लिए कोई भी केला के लिए बहुत अच्छा होता है। तीस से पैंतीस किलोग्राम गुच्छा अच्छी उपज बनती है, जिससे आप पोषक अद्वितीय पोषक तत्व होता है। मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश, बिहार, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, केरल, महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात, असम, आंध्र प्रदेश, नागालैंड, त्रिपुरा और आदि राज्यों में इसका बहुत अच्छा खेती किया जाता है। और पौधे में जल निकासी अगर ठीक हो तो ये पौधा बहुत अच्छा होता है। रेत सामग्री वाली लाल मध्यम मिट्टी में ये विकसित होता है। रेत वाला मिट्टी में तो ऐसे भी प्लांट, कोई भी प्लांट लगाइएगा वो बहुत अच्छा रहता है। ऐसे सभी प्लांट में ये लगा जाता है। खराब जल निकासी हो तो हवादार पोषक तत्व की कमी से मिट्टी के लिए अनुपयुक्त होती है और खेती में चना चूना युक्त लवणीय मिट्टी का संभव नहीं है और छः से साढ़े सात परसेंट इसका पीएच मान होना चाहिए और रेतीली मिट्टी खराब जल निकासी से भारी काली कपास से बचना चाहिए। इसे रेतीली मिट्टी खूब वाला नहीं होना चाहिए, लेकिन रेतीली मिट्टी और मिट्टी फेट वाला जो होता है वो बहुत अच्छा होता है। उष्णकटिबंधीय केले का मतलब होता है पंद्रह से पैंतीस डिग्री सेल्सियस पे आपको आराम से हो जाता है। ये सब राज्यों में ऐसे ही वो पाया जाता है। समुद्र तल से दो हज़ार ऊंचाई पे ये सब लगने में लगता है। ऐसे बारह डिग्री से नीचे चला जाता है तापमान तो ठंड लगने से इसे वो बहुत दिक्कत होती है और तेज़ हवा से फ़सलों का नुकसान बहुत पहुँचता है। लेकिन मानसून वाले मौसम के दौरान सबसे अधिक तीव्रता बढ़ती है और औसतन वर्षा छः सौ से पचास से साढ़े सात सौ तक होता है, जो किस्म के लिए तक सीमित है और ये बहुत अच्छा होता है। इसमें आप हरी खाद के रूप में जब लगा दीजिएगा, उसके बाद लोबिया, ढैंचा यही सब बो देना चाहिए, जो मिट्टी दबा देने से आपको दो चार जुताई करने से समतल हो जाता है। उसके बाद इसको लगाने का जुगाड़ करना चाहिए। इसमें आप वर्मी कंपोस्ट एक के जी के हिसाब से आपको दे देना चाहिए। ऐसे गड्ढा कीजिएगा तो गड्ढा पैंतालीस सेंटीमीटर, पैंतालीस सेंटीमीटर, पैंतालीस सेंटीमीटर का होना चाहिए। ऊपरी मिट्टी में दस किलोग्राम गोबर की खाद आपको दे देना चाहिए और अढ़ाई सौ ग्राम नीम का केक और बीस ग्राम कार्बोफ्यूरान भी भरा जाएगा और तैयार गड्ढे के विकिरण के संपर्क में लाने से हानिकारक कीड़े मर जाते हैं। आप उसे धूप में सुखा दीजिएगा तो बहुत अच्छा है, नहीं भी सुखाइएगा तो उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं करता है। और आठ से ऊपर पीएच मान खारी क्षारीय मिट्टी कार्बनिक पदार्थ के गड्ढे में मिश्रण शामिल किया जाना चाहिए। और ऐसे तो गड्ढे को रोपण के विकल्प नाली के रोपण विधि द्वारा किया जाता है। पौधे से पौधे की दूरी गहराई मिट्टी का स्तर रोपण विधि के आधार पर निर्धारित होता है। डेढ़ से दो है तलवार चूसने वाले मतलब उसका पूरा ये नीचे से चूस के वो खा जाता है। ये सब देखते रहिएगा, वो एक प्रकार का आता है चूसने वाला का पूर्व उपचार। इसको सड़े गले हिस्से को छटाई कर देना चाहिए, वो हटा ही दीजिए तो बहुत अच्छा है, नहीं तो इसे मिट्टी के हिस्से में पाँच दिनों तक घोल में डुबोएँ और कॉर्म को ज़ीरो दशमलव सात पाँच परसेंट को पचहत्तर परसेंट को ज़ीरो दशमलव सात पाँच परसेंट को मोनोक्रोटोफॉस में डुबो सकते हैं, इससे भी ये ठीक हो जाता है, लेकिन उतना बीमारी तो इसमें नहीं आता है। रोपण की विधि के बात करें तो रूट बॉल आप दो सेंटीमीटर नीचे लगा दें और उसी में लगा दीजिएगा। एक एकड़ में बारह सौ प्लांट लगता है। छः बाई छः फीट के हाइट पर मतलब दूरी होता है। छः बाई पाँच फीट के पौधे से पौधे की दूरी भी रख सकते हैं, लेकिन छः छः का रखिए तो बहुत अच्छा होता है। ऐसे ड्रिप वाला कर सकते हैं, ड्रिप से भी बहुत अच्छा हो जाता है। और नाइट्रोजन की बात करें तो रोपण से साठ दिन, नब्बे दिन, एक सौ बीस दिन में तीन बार विभाजित करके खुराक सौ ग्राम नाइट्रोजन पौधे के शीर्ष ड्रेसिंग लागू की जानी चाहिए। रोपाई के सौ ग्राम पोटास, चालीस ग्राम फास्फोरस डालना चाहिए। और पी के खुराक, एन पी के खुराक तीन बार खुराक आठ से दस सेंटीमीटर गहरे उथले छल्लों में लगाना चाहिए। फास्फोरस भी दे सकते हैं, आप ऐसे नहीं दे भी सकते हैं, जो भी हो आप ये सब डाल दीजिए। एन पी के उन्नीस उन्नीस वो भी उससे काम चल जाता है। वो एक सौ ग्राम का हिस्सा रखिए और उसी के हिसाब से आप दे दीजिए। प्रति पेड़ के हिसाब से एक सौ ग्राम तीन भागों में बांट दीजिए और कर दीजिए, उसके बाद भी ठीक रहता है। और इतना ही दे के आप लगा सकते हैं और ये ही आपके लिए बेनिफिट रहेगा। उसके बाद छः सात महीने में तो ये फल देना स्टार्ट कर देता है। इसमें सबसे ज़्यादा कैल्शियम की मात्रा अगर 100 ग्राम प्रति पेड़ के हिसाब से दीजिएगा तो भी ठीक रहता है और कैल्शियम ही सबसे अच्छा इसका होता है। इतना देर वीडियो देखें, लाइक सब्सक्राइब शेयर।